आप सभी क्रांथिकारियों को राजेश्वर यादव का पड़ाम, मेरे नौजवान साथियों, आज करोना हमारे देश की जो महामारी है, आज उसकी वह इस्थिती बन चुकी है, कि वह पूरी दुनिया के लिए एक चुनावती बन चुका है, वही इस्थिती आज हमारे देश फायल रहा है, यह बहुत ही घातक है, लेकिन जितना घातक हमारे देश के लिए कोरोना वाइरस नहीं है, इससे कहीं ज़्यादा घातक इस देश के अंदर अंधभाक्त है, अंधभाक्त ऐसे लोग हैं, कि अगर कोई प्रधानमंत्री जी की टिपड़ी अगर आती है, और उ से ज़्यादा खतरनाक है, यानि वह जो है किसी की भी अभिव्यक्ति की याजादी चीनना चाहता है, किसी की भी मवलिक अधिकार को चीनना चाहता है, जो की बहुत ही दुरभाग्या है, ऐसे अंधभगत नाम का जो विशाडु है, इसे न कुछ दिखाई देता है, और न मिनट ताली बजवाए उसके बाद उन्होंने दीप जलवाया प्रधान मंत्री जी की कोई टिपड़ी नहीं आई कि इसका क्या बैज्ञानिक कारण है लेकिन यह जो अंदभागत वाइरस है इनके अलग-अलग टिपड़ी आना शुरू हो गई आज कोरोना की महामारी जिस तरीके से देश के अंदर फाइल रही है हमारे देश के जो प्रधान मंत्री जी है प्रधान मंत्री जी कह रहे है कि आज देश के अंदर युद्ध जैसी इस्थिति बनी हुई है उन्होंने यहां तक कहा कि हो सकता है कि आपको अपने जेवर अपन देश के अंदर जो राजकोष है वो कहीं न कहीं खाली हो रहा है और मैं आपको बता दूँ कि यह टिप पड़ी जब इन्हों ने किया युद्ध अफ्तर की जब बात किया तो सन 1971 में इंदिरा गांधी की याद आ गई इंदिरा गांधी वह शेरनी थी किसी दल और पार्टी से मतलब नहीं है लेकिन इंदिरा गांधी को मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जब 177 का युद्ध हो रहा था पाकिस्तान पूर्वी पाकिस्तान पस्चमी पाकिस्तान दोनों अलग थलग जब पड़े हुए थे तो उ अहां तक कि बंगाल की खाड़ी में अमेरिका की जहाज उतरना सुरू हो गए लेकिन उसके बावजूद भेंदिरा गांधी जो है टस से मस नहीं होई थे उन्होंने यह भी नहीं कहा था कि देश के अंदर युद्ध चल रहा है आप अपने जेवर जो है दान कर दीजिए या अपनी जमा पूंजी दान कर दीजिए वह जो है शोयम इस मुहीं से निपटने के लिए शोयम पहल किया और उन्होंने अपनी संपती और अपने जेवर उन्होंने देश के नाम दान किया था प्रधान मंत्री के जो इस तरीके से यह कह रहे हैं मुझे लगता है कि इनका कोश खाली हो गया है और यह कोश कैसे भरेगा मैं आपको बताना चाहता हूं कि प्रधान मंत्री के एर फंड तरीके तरीके से जो है लोगों से अपीले की जा रही है कि लोग पैसे दें अरे वे लोग पैसे कहां से देंगे जो आज देश की 70 करोण आबादी आज सडकों पे उतर के भूंक के लिए तांडव कर रही है लेकिन मैं ये भी जानना चाहता हूं कि ये जो गोबर भगत हैं अंधभगत इन्होंने कितने रुपए का दान किया है क्या कहीं दिखाई दे रहा है क्या कहीं पता चल पा रहा ह है कि मैं बता रहा हूं आप लोगों से कि यह जो कोिरो न है स्विपत्ती से निपतने के लिए मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे इस सरकारी कोस्ट भहरा जा सकता अभी तक जितने भी साथी देख रहा है मैं सारे साथीयों से गुजारिष करूंगा कि आप लोग लोगों को जोड़िये और आप लोग लोगों को जोड़िये मैं बताता हूं कि प्रधानमंत्री जी के पास कोई पढ़ा लिखा लगता है कि शलाहकार नहीं है जो उन्हें चलाह दे करके कोश भर दे लेकिन मैं उन्हें सलाह दे रहा हूं कि कैसे देश का कोश भरेगा लेकिन आप लोगों से निवेदन है कि आप लोग लोगों को जोड़िए आप लोग इस वीडियो को ग्रूपों में शेयर कीजिए जो काम मीडिया क को करना चाहिए जो दलाली करने वाली भाण मीडिया है 99 पर सेट लोग के वल सरकार के इशारे पे काम कर रहे हैं। उन लोगों को मैं चैलेंज देना चाहता हूं यंचितावनी देना चाहता हूंクेमेरे इन पांच बातों को वह प्रधान कारी साथी कम जुड़े हैं और मैं सभी क्रांतिकारी साथियों से यह चाहूंगा कि आप लोग अधिक से अधिक लोगों को जोड़ने का प्रयास करें जितना लोगों को आप अधिक से अधिक जोड़ेंगे मैं आपको बताना चाहता हूं कि यह जो है सरकारी कोष कैसे भरेग उनके कारियों को बताने के लिए उन पर जो खर्च आता है पूरे एक साल में वह 1200 करोड रुपए आता है 1200 करोड अगर वह दो साल के लिए बंद कर दिया जाए तो 24 करोड रुपए अपने आप सरकारी कोश में चले जाएंगे लेकिन बंद कैसे होगा एक होल्डिंग आप देखेंगे पेट्रोल पंप पे लग जाती है जहां मोदी जी हसते रहते हैं अवन दभागते कहते रहते हैं कि अगर पेट्रोल का दाम 200 रुपए लीटर हो जाएगा तब भी हमारा सपोर्ट मोदी जी को और बिचारों के जेब म में 2 रुपए होता नहीं है कि वह 10 किलो मीटर कहीं चले जाएं बाइक वाले को हाथ मारेंगे और उस पर बैठके जाएंगे उनके जेब में पैसा नहीं है 10 रुपए अब बात करते हैं कि 200 रुपए लीटर पेट्रोल होगा तब भी हम सपोर्ट मोदी जी को करेंगे लेकि कि जो है एकाउंट में पहुंच जाएगा अभी तक देड़ हजार साथी जुड़ चुके हैं मैं इन सभी साथियों से गुजारिश करूंगा कि आप लोग दस-दस ग्रूपों में इस वीडियो को शेयर करते रहें लेकिन इसमें 400 भागत ही हैं जो अंदभागत नाम का वा पजार लोगों को जोडने में चंद्र मिनट लगाएंगे चंद्र मिनट उसके बाद मैं आपको दूसरा बताता हूं कि एक नियम से अगर सरकारी सरकारी होल्डिंग पोस्टर प्रचार बंद हो जाए तो 24 करोड रुपए दो साल में मिलेंगे उसके बाद मैं दूसरा आप को बताता हूं सेंट्रल बिष्टा प्रोजेक्ट सेंट्रल बिष्टा प्रोजेक्ट हो सकता है कि आप लोगों को न जानकारी हो उसको मैं बताता हूं कि सेंट्रल बिष्टा प्रोजेक्ट का मतलब है नया संसद भावन बनाने की तैयारी कर रही है सरकार नया संसद भावन जो बनाया जा रहा है उसके लिए 20,000 करोड रुपए इकठे करके रखे गए हैं कितना 20,000 करोड रुपए मैं यह कहता हूं कि इस समय जो देश आपात इस्थिती में जूज रहा है यह इस्थिती है कि देश की हमारे नारियों को अपने पायल अपने मंगल सूत्र अगर दान म अगर नई अस्पताल बनती होती तो अलग बात था कि नई अस्पताल बन रही है कोरोना से लड़ने के लिए तो यह 20,000 करोड रुपए वहां लगाये जा सकते हैं 20,000 करोड रुपए नए संसत भवन बनाने की जरूरत नहीं है यह जो है देश को आपात इस्थिती से निप करके और अधिक लोगों को जोडते जाएंगे उसके बाद मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि अब जो मैं कह रहा हूं कि नए संसत भवन बनाने की जरूरत क्या है तो हो शकता है यह अंधभक्त नाम का जो वायरस है वह कहेगा कि नहीं यह तो मोदी जी के हाथों बन उसके बाद तीसरा मैं आपको बता रहा हूं कि विदेश दावरे पर हर साल 400 करोण रुपयक हरच होते हैं तो यानि कि एक हजार करोड के लगभग सरकारी कोश में वह भी इकठा हो सकता है जबकि आज के जवाने में प्रेस कानफरेंस होती है वीडियो कालिंग होती है कई देश के लोग आपस में बात कर सकते हैं तो इस खर्च को रोका जा सकता है इस खर्च को रोका जा सकता है आज जिस तरीके से देश की यह इस्थिती है और अभी तक 2000 से ज़्यादा साथी जुड़ गए हैं मैं शारे साथियों से निवेदन करोंगा कि हम आपको पांचों बाते बताऊंगा लेकिन आप लोग एक बार इस वीडियो को ग्रूपों में शेयर कर दें प्लीज ग्रूपों में शेयर करने के लिए आप लोगों को करना क्या है कि आप लोग शेयर का आपसंद दबाएए जैसे शेयर का बटन दबाएंगे वहां उपर लिख के आएगा राइट दपोस्ट उसको छोड़ दीजिए दूसरे नंबर को छोड़ दीजिए तीसरे नंबर पर जाएंगे तो वहां जो अंदभगत नाम का वाइरस है उसकी तीन मुंडी बनी होगी वहां अब उस मुंडी पर क्लिक करेंगे तो ग्रूप आजाएगा और बारी बारी से एक एक ग्रूपों में आप 10 ग्रूपों में शेयर कर दीजिए वहां जो है आप देखेंगे जैसे आप सेयर का बटन दबाएंगे तो तीसरे नंबर पर राइट पोस्ट छोड़ेंगे दूसरा नंबर भरेगा वह चौथा नंबर में इतना अधिक धन आएगा कि आप सोच नहीं सकते कलपना नहीं कर सकते यह जो है सरकारी नाजायज जो खर्च होता है जो अमली जामा पहनाया जाता है बी बी आईपी नेताओं के लिए जो फ्लीट चलती है उसमें जो खर्च आता है वह ज़्यादा जूठ बोलते हैं जंता में उनका विश्वास नहीं है तो 30동 से जयादा कटैती अगर हो जाएगी तो उनके लिए सायध खतरा भी पैदा हो सकता है उनके लिए खतरा ना पैदा हो इसके लिए मैं कह रहा हो कि 30% कटाउती उसमें से अगर हो जाए, 30% कटाउती अगर हो जाए, तो 2 लाख करोण रुपए, कितना? 2 लाख करोण रुपए बच सकते हैं सरकारी कोश में, जो कि बहुत बड़ी रकम है, 2 लाख करोण बचाया जा सकता है, लेकिन मीडिया इस पर बात नहीं करेगी, मीडिया इस पर बात करेगी, कि शांसदों, मंत्रियों या राष्ट पती के खर्चे में 30% कटाउती की गई, लेकिन जो सरकारी नाजायाज खर्चा है, उसमें कटाउती नहीं, उनकी शेलरी में कटाउती की गई, 30% उनकी Salary में Cuttautie की जाती है तो यही एक दुनिया की खबर बन जाती है लेकिन अब ही जो है कैई शालों में इनकी Salary में 500% की बढ़ोत्तरी हुई है 500% 500% की जो बढ़ोत्तरी हुई उसमें जो है कोई कि खबर नहीं बनी और 30% Cuttautie पर खबर बन जाती है मैं क्या बताओं कि जो आज की मीडिया है उसका अस्तर इतना गिर गया है कि ये बात कोई और करते हैं खबर कोई और फैलाते हैं और गलत खबर होने पर ये माफी भी मागने लगते हैं तो आईसी मीडिया पर क्या भरोसा किया जाए कि ये किस तरीके की खबर बनवाते हैं उसके बाद मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमारे प्रधान मंत्री जी जो आज एक कह रहे हैं कि हो सकता है कि आप लोगों को गहने जो है अपने जेवर अपनी जमा पुझी देश के लिए देना पड़ सकता है जितने भी साथी देख रहे हैं धाई हजार के आसपास लोग देख रहे हैं मैं सभी साथियों से एक बार गुझारिश करूँगा कि आप लोग प्लीज इस वीडियो को एक बार अपने अपनी टाइम लाइन पे शेयर करना है आपको बताऊंगा कि आप शेयर का बटन दबाएं और जैसे ही शेयर का बटन दबाएंगे लिख के आएगा राइट दा पोस्ट सब से उपर उसी पे क्लिक कर दीजिए उसी पे क्लिक करेंगे शेयर दा पोस्ट लिख के आएगा उसको शेयर कर दीजिए प्लीज एक बार उसके बाद मैं आपको बताना चाहता हूं बहुत बड़ी चीज मैं आपको बताने जा रहा हूं जो कि गुजरा से रिलेटेड है गुजरात से संबंध रखता है हमारे आधरणिये प्रधानमंत्री जी सरदार पटेल की जब मूर्ती बना रहे थे गुजरात में तो उन्होंने लोगों से लोहा दान करने के लिए बोला था क्योंकि वह मूर्ती कोई छोटी मूर्ती मूर्ती नहीं थे बहु मूर्ती बनवानी पड़ी और जो कि पहली ही बारिस में वह मूर्ती रिशने लगी मैं यह कहता हूं कि वह 3,000 करोण जो मूर्ती बनवाई गई उस मूर्ती को अगर अस्पताल बनवाई गई होती तो आज सायद कोरोना से लड़ने की एक बहुत बड़ी ताकत मिलती बहुत खड़े कर रहे हो तो मैं यह मानता हूं कि जब मायावती बनवा रही थी तो मैं यह कहूंगा कि मायावती ने तो मूर्खता का काम किया इसलिए जो है आपके मोदी जी को लाया गया तो मोदी जी ने इतनी बड़ी मूर्खता कैसे कर दी यानि कि अगर जो है तीन हजार करोण की मूर्ती जो बन रही थी अगर अस्पताल आजफरदार बल्लब भाई पटेल के नाम से बनी होती गुजरात के अंदर तो सबसे बड़ा जो युद्ध आच्चल रहा है कुरोना से लड़ने का वह लड़ा जाता उसके बाद मैं आपको यह बताना चाहता हूँ कि मोधी जी को अमेरिका से ही सीखना चाहिए ट्रंप से ही सीखना चाहिए कि ट्रंप ने जैसे दवाओं के लिए दवाव डाला भारत पर और उन प्रधान मंत्री जी को कहा कि आप प्रतिबंध हटाईए और दवा हम को दीजि उस चमय प्रधान मंत्री जी ने शायद कहा होगा कि नहीं कहा होगा कि हमारे देश में भी मरीज हैं वो बढ़ सकते हैं इसलिए हम प्रतिबंध लगाए हैं लेकिन उसके बावजूद अमेरिका ने कहा कि हम बदला लेंगे कारवाई करेंगे अगर आपने हमको नहीं दिया त को आपने देश के लोगों को बचाएंगे उसके बाद हम जो हमसे बचेगा तब हम देंगे तो गर्व के साथ मैं यह कहना चाहता हूं कि हमारे अधर्णिय प्रधान मंत्री को भी यह कहना चाहिए था कि फास्ट इंडिया फास्ट भारत सबसे पहले हम भारत को देखेंगे उसके बाद जो बचेगा हम देंगे लेकिन उन्होंने यह नहीं कहा लेकिन आज जो तमाम गोबर भगता हैं तमाम अंद भगता हैं जो गाली गलाउज करने वाले लोग हैं मैं उनको यह कहूंगा कि इस समय गाली गलाउज करने का टाइम नहीं है गाली गलाउज मत किजिए अच्छा मैं एक बात और कहना चाहता हूं कि इस समय जो मुसल्मानों के सबसे बड़े मसीह माने जाते थे अपने आपको दलितों का मसीह कहते थे कंधया कुमार जो वह कंधय कंधया कुमार इस बुरे दावर में नहीं दिखाई दे रहा है जबकि उसको तरह तरह के आज मुसल्मानों पर ट्रोल किया जा रहा है उन पर आप सन लगाया जा रहा है अगर जमातियों ने गलती किया लेकिन पूरे देश के मुसल्मानों को ट्रोल किया जा रहा है पूरे नहीं दिख रहा है क्योंकि इस समय चुनाव नहीं है जब चुनाव होता तो कनहया कुमार दिखाई देता क्योंकि यह ऐसे लोग हैं कि यह लोग आप लोगों को मरहम नहीं लगाते हैं, आप लोगों के जखम पे नमक छिड़कने वाले लोग हैं, और नमक छिड़क करके आपकी बोट हती आते हैं, यह बोट की राजनीती करते हैं, लेकिन हम लोग बोट की राजनीती नहीं करते हैं, सबसे पहले देश है, देश बचा रह तो सब कुछ रहेगा इसलिए मैं यादरडिय प्रधानमंत्री जी को कहता हूं कि प्रधानमंत्री जी आप पांच कोशों से कई लाख करोण रुपए इकठा कर सकते हैं इस कोरोना से लड़ने के लिए और जितने भी साथी देख रहा हैं मैं सभी साथीयों से गुजारिश करूँगा कि आप लोग मेरी इस बीडियो को प्रधानमंत्री जी तक जरूर पहुंचा दीजिए मोदी जी तक जरूर पहुंचा दीजिए हो सकता है कि उस पर एक्षन ले ले अगर एक्षन लेंगे तो भारत सरकार के पास एक लंबा खड़ी कर सकते हैं यह जो आपको बता दूं अगर होल्डिंग वाला काम बंद कर दें प्रचार प्रशार का काम सरकार का बंद कर दें तो जो 24 करोड़ रुपए बचेगा 24 करोड़ में कितनी अस्पताल खड़ी होंगी यह आप समझ सकते हैं शेंट्रल बिश्टा प्रोज वृत्री जी आए दिन नए नए शूट पहन करके विदेशों में दौरा करते थे अगर उस दौरे पे रोक लगा दिया जाए तो कितना पैशा बच सकता है और फरकारी देश को बचाओ उसके बाद तुम अपना वाइरस फैलाओ क्योंकि जो तुम्हारा वाइरस है यह वाइरस बहुत खतरनाक है क्योंकि तुम जैसे वाइरस के कारण कभी पहलू खान की हत्या हो जाती है कभी जुनायत खान की हत्या हो जाती है कभी रोहित बेमुला की हत्या हो जाती है तो तुम लोग जो वाइरस हो बहुत ही खतरनाक वाइरस हो मैं जितने भी साथी देख रहा है मैं सभी साथियों से एक बार गुजारिश करूंगा कि आप लोग इस वीडियो को लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करें और पहुंचाने की कोशिश करें और हमने जो क कुछ कहा है अगर यह गलत हो अगर यह गलत होगा